सिविल सर्विसेज के साथ राज्य और केंद्र सरकार की बहुत सी पोस्ट के लिए रिटन टेस्ट के साथ साथ कैंडिडेट का चयन इंटरव्यू से होता है। कारपोरेट और प्राइवेट सेक्टर में तो इंटरव्यू के बिना कोई नियुक्ति होती ही नहीं, लेकिन आपने बहुत से लोगों को सुना होगा, रिटन टेस्ट तो क्लियर कर लिया पर इंटरव्यू में रह गया। बहुत से कैंडिडेट अच्छा ज्ञान होते हुए भी इंटरव्यू में अटक जाते हैं। दरअसल इंटरव्यू देना एक कला भी है और आज इस कला की टिप्स हमें देंगी life and communication coach Meeta Mathur.
तो इम्पॉर्टेंट ये है कि इस कॉन्फिडेंस या लाने के लिए या एंग्जाइटी या नर्वसनेस को दूर करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है आपकी प्रैक्टिस। अगर मैं आपको कहूँ कि नहीं आप में कॉन्फिडेंस होना चाहिए, तो कॉन्फिडेंस कोई ऐसी दवाई तो है नहीं कि हम मार्केट से लाए और खा लिया। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि हम अगर बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं और प्रैक्टिस करने से पहले प्लान आउट करते हैं बहुत आराम से कि हमें इंटरव्यू के दौरान किस तरह से बिहेव करना है, क्या पहनना है, क्या लेके जाना है, क्या हमारी फाइल कैसी होनी चाहिए, हमारे जो प्रश्न हमसे जो पूछे जाएंगे, क्योंकि देखिए हर एक इंटरव्यू में कुछ 5-6 सवाल होते हैं जो आम होते हैं और उन 5-6 सवालों का आप जब जवाब अच्छे से दे पाते हैं तो आप में एक धीरे धीरे हॉट सीट पे कॉन्फिडेंस आने लग जाता है और वो हॉट सीट फिर हॉट सीट नहीं लगती, फिर आप एक आराम से कॉन्वर्सेशन कर सकते हैं। दूसरी चीज़ मैं ये बोलती हूँ कि आपको क्योंकि मैं एक NLP trainer हूँ, NLP master हूँ, तो अगर हम इस बात को कि हम एक चैलेंजिंग एक्टिविटी करने जा रहे हैं उसकी जगह हम अगर ये सोचें कि नहीं ये एक हमारे लिए आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटी है, तो आपकी सोच में बदलाव आता है। जब आप चैलेंज फील करते हैं तो आप में एक फाइट और फियर की या फ्रीज होने की एक एक्टिविटी आ जाती है कि मैं कैसे इस चैलेंज को कैसे पार करूंगा, डर बैठ जाता है। लेकिन अगर आप उसे ये सोचते हैं कि ये अपॉर्चुनिटी है मेरे लिए आज आगे बढ़ने के लिए, तो आपके अंदर एक मन आता है कि हाँ मुझे एक अच्छे से अच्छा काम करना है। प्लानिंग और प्रैक्टिस एंड रीफ्रेमिंग कि हमारे लिए ये क्या अपॉर्चुनिटी है, ये तरीके हैं जिससे हम अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड कर सकते हैं। करिकुलर एक्टिविटीज़ में, क्योंकि देखिए इंटरव्यू देने से पहले आपका एक CV, जो आप बायोडेटा या रिज्यूमे जो भी कहना चाहें, वो आपके पास तैयार होता है और वो आपने कंपनी को ऑलरेडी दे दिया होता है। उसके अंदर सब कुछ लिखा है कि आपने कितने साल क्या किया, कहाँ पढ़ाई करी, कितने परसेंटेजेस आए। फिर ये इंटरव्यू की ज़रूरत क्यों? अगर सिर्फ टेक्निकल ही स्किल देखनी थी तो इंटरव्यू की ज़रूरत नहीं थी, पर इंटरव्यू इसीलिए होता है कि आपकी पर्सनालिटी के बारे में हम जान पाएँ। और कोशिश करिए कि जब आप इंटरव्यू में बैठते हैं तो आपकी पर्सनालिटी जो है smiling, confident and a person जो कि सीखना चाहता है, जो कि ग्रो करना चाहता है, जो कि एक टीम के साथ काम कर सकता है, अपने आप को एक लीडर साबित कर सकता है, ऐसी बातें आप करें तो सफलता आपके कदम चूमेगी।
आप इंटरव्यू स्थल पे जो भी आपका सेंटर है उस पर कम से कम आधा घंटा पहले पहुँचें, इसलिए कि हो सकता है पार्किंग ना मिले, हो सकता है आप लेट हों, क्योंकि भागते भागते जब आप इंटरव्यू रूम में पहुंचेंगे तो आपकी सांस फूली हुई होगी एंड आप में वो जो कामनेस जो ज़रूरी है वो नहीं होगी। सो आप इन आधा घंटा पहले पहुँचें, आराम से पानी पीजिए, आराम से आपकी जो फाइल्स वगैरह हैं उनको देखिए अच्छे से। पहनावा बहुत मायने रखता है और ये आप भी जानते हैं कि भाई ऐसा नहीं कि आपकी जो टाई है वो यहाँ नीचे लटक रही है या आपके जो बाल हैं वो बिल्कुल खड़े हुए हुए हैं। एक अच्छा सा आप नीट क्लीन, ये मैं नहीं कह रही कि भाई कोई बहुत ही फैशनेबल कपड़े पहने, नीट क्लीन कपड़े हों, आराम से पॉलिश्ड शूज़ हों। और सबसे इम्पॉर्टेंट है don't forget to wear your charming smile. Photographs रखना ज़रूर याद रखिए, एक पेन कैरी करिए अपने साथ, कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है। पिछले 25 सालों में ये देखा गया है कि एक इंसान का जो अटेंशन स्पैन है वो डिक्रीज़ हो चुका है from 3 minutes to only 90 seconds, यानी कि 1.5 मिनट का उसका जो अटेंशन स्पैन होता है। तो अगर आपका कोई भी आंसर 1.5 मिनट से ज़्यादा जा रहा है तो वो अटेंशन स्पैन से बाहर हो चुका है, तो वो रिक्रूटर के जहन में नहीं बैठ रहा है। आप कोशिश करिए कि आपके जो भी आंसर्स हैं वो कंडेंस होके बहुत ही कंसाइज छोटे रूप में आप 60 सेकेंड या ज़्यादा से ज़्यादा 90 सेकेंड्स तक उसे आगे तक बोलें। एंड कोशिश करिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा एडजेक्टिव्स यूज़ कर सकें जिसमें आपकी प्रतिभा सामने आ रही है, क्योंकि आपकी जो टेक्निकल स्किल्स हैं वो ऑलरेडी आपके सीवी में हैं, तो उनको बार बार दोहराने से कोई मतलब नहीं है। यस, अगर आपने बहुत ही अच्छा, जैसे अगर आपने कोई 97-98% किया है या आपका CGPA 9 या 10 चल रहा है जिसके लिए आप बहुत प्राउड हैं, तो वो ज़रूर रखिए, पर बहुत ही सटली रखिए। ध्यान रखिए कि एरोगेंस जो है वो रिक्रूटर्स के सामने बहुत बुरा इम्पैक्ट देता है। वेल मैनर्ड, स्माइलिंग, कॉन्फिडेंट जो लोग होते हैं, जो फ्रेंडली होते हैं, वो रिक्रूटर अपने आप उनसे बहुत अच्छे से सवाल करता है। कई बार क्या होता है, बच्चा डर जाता है कि मेरा इंटरव्यू बहुत लंबे समय तक चल रहा है, बल्कि ये तो एक बहुत अच्छी बात है कि अगर वो इतने लंबे समय से आपके साथ कॉन्वर्सेशन में बैठे हैं तो ज़रूर उन्होंने आप में कुछ प्रतिभा देखी है। क्योंकि जो अच्छा रिक्रूटर है या जो जिसमें बहुत एक्सपीरियंस है वो फर्स्ट 30 या 40 सेकेंड्स में अपना मानस बना लेता है कि इस पर्सन के साथ मेरी जो कंपनी है वो कंपैटिबल होगी या नहीं, या इस पर्सन के साथ हम काम कर सकते हैं या नहीं। तो अगर आपका इंटरव्यू ज़्यादा जा रहा है तो आप घबराइए नहीं, बल्कि खुश होइए कि ज़रूर मैं कुछ अच्छा कर रहा हूँ।